जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 और YT Education के इस प्लेटफॉर्म पे। चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, बिहार में बीपीएससी टीआरई 3 यानी कि शिक्षक भर्ती का तीसरे चरण का एग्जाम खत्म हो गया, आंसर की दे दिया गया और अब आपको आज 2 सितंबर से लेकर 8 सितंबर के बीच में आंसर की पे ऑब्जेक्शन करने का भी आपको ऑप्शन दिया जा रहा है। अब वो ही छात्र इसको ऑब्जेक्शन करेंगे जिनको लगता है कि उनका ये उत्तर गलत है, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा, मैं आप सभी छात्रों को ऑब्जेक्शन करने को कहूंगा, क्योंकि आप लोग अगर ऐसे छात्र हैं तो ग्रुप बनाइए, ग्रुप बना के आप लोग डिस्कस कीजिए कि हाँ ये उत्तर हमें गलत लग रहा है और आप सभी उसके ऊपर आपत्ति व्यक्त कीजिए। अब इसके पीछे मैं क्यों लॉजिक दे रहा हूं कि आप सभी को आपत्ति करना चाहिए, क्योंकि देखिए आयोग जो है पिछली बार टीआरई 1 और टीआरई 2 के दौरान एक चीज नोटिस कर चुका था कि जो छात्र है ना, जो भी छात्र यहाँ पर ऑब्जेक्शन किए थे वो ये सोच करके थे कि चलो वो कर दे रहा है तो मेरा नंबर बढ़ ही जाएगा, लेकिन उस नंबर पे, उस क्वेश्चन नंबर पे विचार ही नहीं किया गया क्योंकि ज्यादा ऑब्जेक्शन ही नहीं आया। तो आयोग को लगा कि नहीं, हो सकता है कि कुछ नंबर ऑफ परसेंटेज हैं जो कि छात्र ऐसा कह रहे हैं कि गलत है, तो उस पर उन्होंने विचार नहीं किया। लेकिन मैं यहाँ पे आपको यही कहना चाहूंगा कि आप सभी छात्र जो भी आप लोग ग्रुप बना के डिस्कस कर लीजिए कि हाँ ये उत्तर जो है यहाँ पर गलत है, तो इसके लिए हमें ऑब्जेक्शन करना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा संख्या में आप लोग उसको ऑब्जेक्शन कीजिए ताकि उसका नंबर, उसका मार्क्स सभी को मिल सके। जी कि अभी देखिए, मान लीजिए कि आप लोगों ने आवेदन नहीं किया, आपत्ति नहीं किया जिन क्वेश्चन पे, है ना, तो उस क्वेश्चन का नंबर मान लीजिए कि बहुत कम नंबर ऑफ स्टूडेंट दिए और उस क्वेश्चन का आंसर जो है आयोग ने गलत ही मान के छोड़ दिया, यानी कि उसके अनुसार वो सही है पर आपके अनुसार वो गलत ही मान के छोड़ दिया, तो किसी का नंबर नहीं बढ़ेगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे कि बीपीएससी टीआरई 3 के ऑब्जेक्शन कैसे करने हैं, ठीक है, और टीआरई 3 का जो है आपत्ति आपको कैसे करना है, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लीजिएगा। और आपको साक्ष्य, साक्ष्य यानी कि प्रूफ देना होगा उस क्वेश्चन का, तो वो कहां से और कैसा होना चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो में चलिए अंत तक बने रहिएगा, स्टेप बाय स्टेप चीजों को फॉलो करके ऑब्जेक्शन जरूर कर लीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारा की एजुकेशन डॉट इन, वहां पे मैंने सारे स्टेप जो है उस वेबसाइट पे सारे एक एक करके लिख दिए हैं कि आपको उस तरह से स्टेप फॉलो करने हैं। तो उस नोटिस, उस आर्टिकल को आप लोग की एजुकेशन डॉट इन के Official Website पे जरूर देख लीजिएगा। चलिए दोस्तों, तो सीधे लिए चलते हैं आपको बीपीएससी के इस Official Website पे, जहां पे इसका लिंक दे दिया गया है। आप अप्लाई ऑनलाइन वाले सेक्शन पे जाएंगे और यहां से क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको एक लिंक और मिलेगा यहां पर, यहां से आपको करना है बीपीएससी ऑनलाइन एप्लीकेशन पे जाकर आपको ऑब्जेक्शन। अब आपको यहाँ पे इसके पेज पे आ जाएंगे जहां से आपको लॉगिन कर लेना है। अब यहाँ पे आपको अपना यूजर नेम और अपना पासवर्ड डालना है और इस कैप्चे को यहाँ पे डालकर लॉगिन कर लेना है। आप सीधे आ जाएंगे अपने डैशबोर्ड पे। दोस्तों कुछ इस तरह का जो है आपका डैशबोर्ड दिखेगा, जहां पे आप सभी छात्रों का नाम, father name, mother name, husband name या जो भी आपके मोबाइल नंबर डिटेल आपको यहाँ से ये सब कुछ दिखेगा। यहां से आपको आके अपना डिटेल एक तो चेक ही कर लेना है। अब यहाँ पे देखिएगा तो ये ऑप्शन है।
अब आपको करना क्या है, इस सेक्शन पे आपको क्लिक करना है raise objection of number of question, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आपका जो है स्टेप शुरू हो जाता है। आपको यहाँ इसके बाद जो है कोई गलती नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए अब आप देखिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जहां पे जो है आप सभी छात्र जो हैं आप अपना लिस्ट ऑफ ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है क्लिक करने का, click here to raise objection in any your question. तो यहाँ से आपको पहले क्लिक कर लेना होगा। पहला स्टेप तो आपको यहीं से फॉलो करना है। यहाँ से देखिए, ये देखिए यहाँ से जो है आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का बोर्ड ओपन होगा, डैशबोर्ड, जहां पे आपको एग्जामिनेशन का सब्जेक्ट चूज करना है कि कौन से एग्जामिनेशन के लिए आपने अप्लाई किया। तो चूंकि क्या है कि वन टू फाइव के लिए यहाँ पर और सिक्स टू एट के लिए यहाँ पर लिंक दिया गया है। देखिए लैंग्वेज, जनरल स्टडी और मैथमेटिक्स साइंस करके यहाँ पे आपको दिया गया है सब्जेक्ट। तो जनरल स्टडी में क्या है कि सिक्स टू एट का आप अप्लाई करेंगे, है ना, तो उसका आपका आ जाएगा जनरल स्टडी में जितना भी आपका सब्जेक्ट है। जैसे वन टू फाइव में जनरल स्टडी है आपका, जनरल से आप लोगों ने आवेदन किया है तो उसका भी आ जाएगा। लैंग्वेज में सिक्स टू एट और वन टू फाइव का दोनों आ जाएगा। तो ये आपको क्लास आगे पूछेगा, तो यहाँ से आपको इस पर क्लिक कर लेना होगा। अब दूसरा जो ऑप्शन है कि क्वेश्चन बुकलेट सीरीज आपको अपना बताना होगा, कौन सा क्वेश्चन बुकलेट सीरीज आपका था। सपोज किसी का ए था, है ना, मैंने एग्जाम्पल के तौर पे लिया, और इनका क्वेश्चन नंबर जो है पूछेगा कि कौन सा क्वेश्चन नंबर पे आपको डाउट है, यानी कि ऑब्जेक्शन करना है। तो सपोज इनको जो है इन डेढ़ सौ प्रश्नों, एक सौ बीस प्रश्न है ना शायद यहाँ पे, डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉरी, तो एक सौ, एक सौ, एक सौ सैंतालीसवें नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर। तो कैंडिडेट ने उसके ऊपर क्या आंसर किया है, है ना, कैंडिडेट आंसर की। तो आपने यहाँ पे उत्तर किया है सपोज मान लीजिए कि सी नंबर, बट जो प्रोविजनल आंसर की है उसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा और मिलाइएगा कि वहां पर आयोग ने क्या उत्तर किया है। तो मान लीजिए कि आयोग ने वहां पर अगर ऑप्शन बी आंसर किया है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि ये ऑब्जेक्शन डिस्क्रिप्शन लिखना है कि आपको यहाँ पर क्यों ऐसा लगता है कि वो उत्तर गलत है, है ना, और उसका साक्ष्य आप कहाँ से दे रहे हैं, है ना, उसके बारे में एक डिटेल 300 शब्दों का जो है जानकारी यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन लिखना है, आप अपने शब्दों में अपनी बातों को रखिएगा। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे आपको लिखना है, according to the answer key provide by the commission, the correct answer listed on option number E. However, based on the standard textbook reference, the correct answer should be option number B. तो इस तरीके से कुछ भी अपने अपने बारे में जो है ना, अपने आंसर के बारे में बताइएगा और कौन से रेफरेंस बुक की बात कर रहे हैं उसके बारे में, जैसे एनसीईआरटी के बारे में आप बता रहे हैं, है ना, या फिर बीएसईबी के बारे में बता रहे हैं, है ना, कौन सा रेफरेंस बुक आप बता रहे हैं उसके बारे में जानकारी दीजिएगा।
और पेज नंबर वाइज जानकारी दीजिएगा कि कौन से पेज का क्वेश्चन है, कौन सा आंसर आप चाहते हैं, है ना। जो भी आपके, देखिए मैं यहाँ पे सिर्फ एक एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ कि इसके बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन लिखना है कि कैसे आपका उत्तर सही है, ये आपको जानकारी यहाँ से देनी है। फिर आपको पेज ऑफ रेफरेंस डॉक्यूमेंट्स देना है, जैसे कि मान लीजिए आपने एनसीईआरटी बुक का पेज नंबर एक सौ, सॉरी, एक सौ सिक्सटी फाइव दे दिया है ना, वन सिक्सटी फाइव। अब वहां से रेफरेंस डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, है ना। रेफरेंस डॉक्यूमेंट अपलोड करना यानी कि आपको करना है क्या कि जहां पे उस बुक पे वो चीजें लिखी गई हैं कि यहाँ आपका द्वारा जो दिया गया उत्तर है वो सही है, उसका साक्ष्य यहाँ पे दिख रहा है, यानी कि उसका प्रूफ वहां पे दिख रहा है, लिखा हुआ जो है आपके उत्तर सही बता रहा है, तो वही इसका स्क्रीनशॉट लेकर उसका एक हंड्रेड केबी का पीडीएफ बना लीजिएगा। क्या कीजिएगा, उसको पीडीएफ फॉर्मेट में बना लीजिएगा, पहला चीज। दूसरा चीज कि जो बुक आप रेफरेंस कर रहे हैं उसका कवर पेज है ना, मान लीजिए कि आप ऑनलाइन जो बुक आप देख रहे हैं उसका कवर पेज है या नहीं है, तो आप गूगल में उसको सर्च कर लीजिएगा, है ना। जैसे मान लीजिए कि आपने एनसीईआरटी का जो है बुक रेफर किया है, तो एनसीईआरटी सिक्स टू ट्वेल्थ का बुक आपने रेफर किया तो उसका कवर पेज सर्च कीजिएगा तो मिल जाएगा, और उसको भी हंड्रेड केबी के अंदर मतलब है ना होना चाहिए उसका, और उसका पीडीएफ या जेपीजी फॉर्मेट में उसको बनाना है। तो यहाँ पे तो जेपीजी फॉर्मेट बोला गया है, लेकिन यहाँ पे देखिएगा तो ये बोला गया है आपको पीडीएफ फॉर्मेट में उसका आंसर साफ सुथरा एकदम दिखना चाहिए, और उसका आंसर आपको वहां पे लगे कि हाँ आपने जो उत्तर किया है वही सही है। तो इस तरीके से करके आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे लिस्टेड हो जाएगा, यहाँ पे जो है लिस्ट हो जाएगा तो आपका सारा जो आपने यहाँ पे आंसर किया है, ठीक है। तो यहाँ से इस तरीके से जो है स्टेप को फॉलो करके आपको करना क्या है, ऑब्जेक्शन कर लेना है। अब देखिए ऑब्जेक्शन करना तो ठीक है यहाँ पे, है ना, यहाँ पे जरूर चेक कर लीजिएगा कि जो भी आपका एग्जाम का सब्जेक्ट है वो है आया है कि नहीं, क्वेश्चन बुकलेट जो आपने दिया है वो आया है कि नहीं, क्वेश्चन नंबर जो आपने दिया है वो आया है कि नहीं, कैंडिडेट का नाम जो है वो आप दिए हैं वो आया है कि नहीं, प्रोविजनल आंसर जो है वो दिए हैं आपने, जैसे कि प्रोविजनल आंसर आयोग का दिया हुआ है तो बी दिया हुआ है, पर पेज नंबर जो रेफरेंस है आपका 167 में बताया गया है कि जो ऑब्जेक्शन डिस्क्रिप्शन है वो आप बता दीजिए है वो आया है कि नहीं, रेफरेंस डॉक्यूमेंट्स का नाम आप बता दीजिए कि एनसीईआरटी बुक का है कि एससीईआरटी का, ये आपको यहाँ पे दिखेगा। कवर पेज आपको यहाँ पे दिखेगा, है ना, पेज दिखेगा, और यहाँ से ऑप्शन एक देगा कि डिलीट करने का, मतलब आपको लगता है कि नहीं बाद में ये कहीं गलत है, ऑब्जेक्शन मुझे नहीं करना, तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप इसको सेव कर लेंगे दोस्तों, और सेव वाले बटन को वहां पे जैसे क्लिक कर लीजिएगा सेव हो जाएगा आपका ये और लिस्ट हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, लिस्ट जरूर देख लीजिएगा लिस्ट हुआ है कि नहीं। तो इस तरीके से जो है आप अपना ऑब्जेक्शन कर सकते हैं कितने भी प्रश्नों पे, क्योंकि यहाँ पे कोई फीस चार्ज नहीं लिया जा रहा है। एक बात ध्यान रखिएगा, कोई फीस चार्ज नहीं ले रहा अभी क्योंकि ऑब्जेक्शन करना है। लेकिन जब हो सकता है कि अगर इसमें भी मौका मिले कि आपको सेकेंड टाइम ऑब्जेक्शन करने का, तो वहां पे आपसे पांच सौ रुपए पर क्वेश्चन जो है फीस चार्ज किया जा सकता है। ये संभावना है, पर आपको मिलेगा नहीं मिलेगा ये अभी आयोग के ऊपर डिपेंडेंट है। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, आप ज्यादा से ज्यादा छात्र अगर यहाँ पे जो है ऑब्जेक्शन कीजिएगा तभी जाके आपको कहीं ना कहीं जो है उसका बेनिफिट मिलेगा, नहीं तो नंबर ऑफ स्टूडेंट अगर कम हो गए तो पिछली बार की तरह टीआरई वन और टीआरई टू के दौरान वही उत्तर को सही मान लिया जाएगा जो आयोग ने यहाँ पे अपना उत्तर सही दिया है। तो आशा करते हैं कि आपको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछ लीजिएगा, और अपना साक्ष्य या तो बीएसईबी या एनसीईआरटी बुक या तो आप जो है कोई आईसीएसई बोर्ड या तो किसी भी राज्य सरकार के बोर्ड को ही साक्ष्य यानी कि प्रूफ मान के उसको वहां पे प्रूफ अपना अपलोड कीजिएगा, उसका कवर पेज भी अपलोड कर दीजिएगा, पेज नंबर भी जरूर नोट कर दीजिएगा। जय हिंद।